हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे class4 की हिंदी की worksheet नंबर 178 जो कि 25 फरवरी 2021 की है। आपकी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ली गई है, पाठ है इसका मुफ्त ही मुफ्त। इस worksheet को शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet। पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका, यानी इसमें हम आप, आपके पाठ मुफ्त रिवीजन करने जा रहे हैं। जो भी हमें हमने पढ़ा है उसको एक और बार हम दोहराएँगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सभी स्वस्थ व खुश होंगे। बच्चों, हमने पाठ मुफ्त ही मुफ्त में भीखू बाई की कहानी पढ़ी, उम्मीद है आप सभी को याद होगी। आइए देखते हैं कि आपको यह कहानी कितनी याद है। तो देखना है तो देखेंगे हम क्वेश्चन वन और इससे हम चेक करेंगे कि हमें ये कहानी कितनी याद है। देखिए, नीचे दर्शाए गए चित्रों को ध्यान से आपको देखना है। कहानी के अनुसार इन चित्रों का सही क्रम पहचानिए और उनकी क्रम संख्या दी गई खाली जगह में भरिए। जैसे ये जो गोले दिए गए हैं इनमें हमें क्रम संख्या भरनी है और कहानी में जो जो सबसे पहले हुआ है उसको उसके आगे एक लिखेंगे, जो जो दूसरी बार हुआ है इसको दो, ऐसे आपको करना है। जैसे देखो, पहले वो भीखू बाई कहाँ गए थे? वहां पर बाजार में गए थे दाम पूछने नारियल के, तो ये सबसे पहला काम हो गया कहानी का। दूसरे में वो खुद नारियल तोड़ने गए थे, उधर वहां लटक गए थे, तो ये दूसरा हो गया। और तीसरे में वो ऊंट वाला, घोड़े वाला और भीखू बाई तीनों ही नारियल के पेड़ से लटक गए थे, ये तीसरा हो गया। ठीक है, तो वन इधर डालेंगे, टू इधर और थ्री इधर। इस तरीके से आपका क्वेश्चन वन हो जाएगा। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू। अब इस कहानी को अपने शब्दों में लिखिए, वह अपने परिवार के सदस्यों को इसे पढ़कर भी सुनाइए। तो अभी पूरी कहानी आपको बच्चों लिखनी है, अपने शब्दों में लिखनी है और उनको पढ़कर अपने परिवार वालों को भी सुनाना है। तो कैसे लिखेंगे, मैं आपको लिखवाऊंगी ये कहानी, नहीं तो आप खुद भी लिख सकते हैं, वैसे मैं आपको लिखवा देती हूँ। देखिए कहानी कैसे लिखेंगे आप लोग। एक दिन भीखू बाई का मन नारियल खाने को हुआ, परंतु घर में एक भी नारियल नहीं था। इतना लिखेंगे। उसके बाद भीखू बाई बहुत कंजूस थे। नारियल लेने के लिए वह मंडी, बाजार और बंदरगाह गए, परंतु उन्हें कहीं भी सस्ता नारियल नहीं मिला। भीखू बाई जब नारियल के बगीचे में पहुंच गए, वहां के माली को देखकर उनसे पूछा, यह नारियल कितने पैसे में बेचोगे? माली ने जवाब दिया, बस पच्चीस पैसे का एक। भीखू बाई को पच्चीस पैसे भी ज्यादा लगे। उन्होंने माली से कहा, मैं बहुत थक गया हूँ, मेरी बात मानो, एक नारियल मुफ्त में ही दे दो। इस पर माली ने कहा, अगर मुफ्त में नारियल चाहिए तो पेड़ पर चढ़ जाओ और जितने चाहो तोड़ लो। ठीक है, उसके बाद आपको क्या लिखना है, भीखू बाई बेहद खुश हुए। उन्होंने जल्दी जल्दी पेड़ पर चढ़ना शुरू कर दिया।
बहुत जल्दी पेड़ के ऊपर चढ़ गए। फिर वे टहनी और तने के बीच आराम से बैठ गए और दोनों हाथों को आगे बढ़ाने लगे सबसे बड़े नारियल को तोड़ने के लिए। अचानक उनके पैर फिसल गए। उन्होंने एकदम से नारियल को पकड़ लिया। उनके दोनों पैर हवा में झूलते रह गए। उन्होंने माली से मदद की विनती की। माली ने मदद देने से मना कर दिया, ठीक है। तभी ऊँट पर सवार एक आदमी वहाँ से गुजरा। भीखूबाई ने उससे मदद मांगी, वह तैयार हो गया। ऊँट की पीठ पर खड़े होकर उसने भीखूबाई के पैरों को पकड़ लिया। ठीक उसी समय हरे पत्ते देखकर खाने के लालच में ऊँट ने गर्दन झुकाई और अपनी जगह से हट गया। नतीजा हुआ कि वह आदमी ऊँट की पीठ से फिसल गया। अपनी जान बचाने के लिए उसने भीखूबाई के पैरों को कसकर पकड़ लिया। इतने में एक घोड़े सवार वहाँ आया। पेड़ से लटके दोनों जने उससे मदद मांगी। घोड़े सवार ने सोचा, मैं घोड़े की पीठ पर चढ़कर उनकी मदद कर देता हूँ। फिर वह घोड़े पर उठ खड़ा हुआ, लेकिन घोड़े ने भी वही किया जो ऊँट ने किया था। हरे घास के चक्कर में घोड़ा जरा आगे बढ़ा और छोड़ चला अपने मालिक को ऊँट वाले के पैरों से लटकते हुए। नारियल के पेड़ से अब तीन जने झूल रहे थे। घोड़े सवार ने भीखू भाई से कहा, काका काका, कस के पकड़े रहना, मैं आपको सौ रुपए दूँगा। इसके बाद ऊँट वाले ने कहा, मैं आपको दो सौ रुपए दूँगा, लेकिन नारियल को छोड़ना नहीं। भीखू भाई सौ और दो सौ के चक्कर में कुछ ज्यादा ही खुश हो गए। खुशी से उन्होंने अपनी दोनों बाहें को फैला दिया। इतने में नारियल हाथ से छूट गया। परिणाम स्वरूप घोड़े सवार, ऊँट वाला और भीखू बाई तीनों जमीन पर धड़ाम से गिर पड़े और दूसरे ही क्षण में एक बहुत बड़ा नारियल भीखू बाई के सिर पर आ फूटा, वह भी एकदम मुफ्त। ठीक है बच्चों, तो ये आपको स्टोरी लिखनी है। ये मैंने आपको छोटी-छोटी करवा दी है, वरना अगर आप बुक में पढ़ेंगे तो ये और लंबी है, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहें तो उसको और भी छोटा अपनी तरफ से बना सकते हैं, नहीं तो आप यही वाली कहानी लिख सकते हैं। तो इस कहानी को हम लिख देंगे हमारे क्वेश्चन नंबर ख में। ओके बच्चों, अब हम आगे पढ़ेंगे worksheet में क्या है। क्वेश्चन टू देखिए, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्दों को शब्द जाल में से ढूंढिए, वह खाली स्थानों में लिखिए। तो देखो विलोम शब्द क्या होते हैं? विलोम शब्द यानी उल्टे अर्थ वाले शब्द। अब यहाँ पर जितने भी हमें ये दे रखे हैं शब्द, उनका हमें उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखने हैं। जैसे मुश्किल का आसान, और आसान देखिए ये रहा, इनको हमें इस पे हमें गोला कर देना है, आसान। ओके, अब यहाँ देखो दुखी का क्या हो जाता है उल्टा अर्थ? सुखी। सुखी भी इन लोगों ने इस तरीके से रेड रेड कर रखा है। अब हमें आगे करना है। बेचना का उल्टा अर्थ वाला शब्द हो जाता है खरीदना। खरीदना लिख देंगे और शब्द जाल में से भी ढूंढना है तो ये रहा खरीदना। नेक्स्ट देखो समझदार। समझदार का विलोम शब्द हो जाता है ना समझ, ठीक है, ना समझ लिख देंगे। और शब्द जाल में ये कहाँ पर है? यहाँ, ना समझ, ठीक है। फिर देखेंगे पसंद। पसंद का हो जाता है उल्टा अर्थ वाला शब्द नापसंद। अब शब्द जाल में से ढूंढना है नापसंद तो नापसंद ये रहा, ठीक है। फिर यहाँ संभव का उल्टा अर्थ असंभव। असंभव कहाँ है शब्द जाल में देखेंगे एक बार। यहाँ पर असंभव ये रहा, ठीक है, तो इस पे आप कर देंगे। उसके बाद क्या है? बड़ा। बड़ा का क्या होता है उल्टा अर्थ? छोटा। बड़ा छोटा। अब छोटा हम शब्द जाल में से ढूंढें तो यहाँ पर है, ठीक है। तो इस तरीके से गोले करने हैं शब्द जाल में से और यहाँ पर इनका उल्टा अर्थ लिखना है। अब हम आगे पढ़ेंगे। प्रश्न तीन है, कोष्ठक में लिखे क्रिया शब्दों का भविष्यत काल रूप लिखकर वाक्यों को पूरा कीजिए। जैसे भविष्य काल आप लोगों ने पढ़ा है, हमने तीन प्रकार के काल पढ़े थे। एक तो होता है वर्तमान काल, एक होता है भूतकाल, एक होता है भविष्य काल। वर्तमान काल यानी जो अभी हो रहा है, भूतकाल यानी जो हो चुका है और भविष्य काल यानी जो होने वाला है भविष्य में, ठीक है। तो भविष्य काल हमें करना है। भविष्य काल में देखिएगा क्या करना है हमें। क, भीखूबाई कल मंडी डैश, यहाँ पर जाना लिखा है। भीखूबाई कल मंडी जाना को अगर हम भविष्य काल में बदलें तो क्या हो जाएगा? जाएँगे, क्योंकि वो अभी जाएँगे, जाने वाले हैं ना, तो जाएँगे लिख देंगे इधर। भीखूबाई कल मंडी जाएँगे। फिर सागर के किनारे एक नाव वाला बैठा, लेकिन अभी नहीं बैठा, वो बैठेगा ना, भविष्य काल में होगा अभी ये, यानी आने वाले समय में, तो इधर आ जाएगा बैठेगा। सागर के किनारे एक नाव वाला बैठेगा, ठीक है। फर्स्ट क्या लिखेंगे? भीखूबाई कल मंडी जाएँगे और सेकंड सागर के किनारे एक नाव वाला बैठेगा। ओके, अब हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित वाक्यों में आए रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर इन वाक्यों को दोबारा लिखिए तथा इन्हें बोलकर पढ़िए। तो लिंग क्या होता है? लिंग यानी जाति, जैसे स्त्री जाति और पुरुष जाति। लड़का का लिंग बदलें तो क्या हो जाएगा? लड़की। गाय का बदलें तो हो जाएगा बैल। इस तरीके से लिंग होते हैं। तो यहाँ पर रेखांकित शब्दों का लिंग बदलना है। तो फर्स्ट देखेंगे, हमें अपनी माता का सम्मान करना चाहिए। तो यहाँ पर रेखांकित क्या है? माता। देखिए माता ही तो लिख रखी है रेखांकित शब्द में। माता का लिंग बदलिए क्या हो जाएगा? माता का हो जाएगा पिता। तो हम कैसे लिखेंगे? हमें अपने पिता का सम्मान करना चाहिए, ठीक है।
ख देखेंगे, वहाँ एक गाय खड़ी है, गाय रेखांकित है। गाय का अगर हम लिंग बदलें तो क्या हो जाएगा? गाय का बैल। तो क्या लिखेंगे? वहाँ एक बैल खड़ी है। ओके, तो ये इस तरीके से दोनों कर लेंगे। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित वाक्यों में आए मुहावरों को रेखांकित कीजिए, वह उन्हें अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। मुहावरे यानी जो भी किसी वाक्य को अटपटा बनाए, जैसे नारियल खाने की इच्छा ने भीखू बाई की नाक में दम कर दिया। तो यहाँ पर नाक में दम कर दिया, ये क्या हो गया? हमारा मुहावरा हो गया, ठीक है। अब इस मुहावरे से आपको एक वाक्य और बनाना है। नाक में दम कर दिया से आपको एक वाक्य और बनाना है, ठीक है। तो क्या बनाएंगे हम लोग? यहाँ पर लिखेंगे आप, आज सुबह से एक मक्खी ने मेरी नाक में दम कर रखा है, ठीक है, ये आप लिख देंगे। ओके बच्चों, नाक में दम कर दिया सही तो हमने वाक्य बनाया। अब सेकंड, सेकंड क्या है देखेंगे हम लोग। नारियल को देखकर भीखू बाई के मुंह में पानी आ गया। अब यहाँ पर मुंह में पानी आ गया मुहावरा है, तो इसको आप रेखांकित करेंगे, ठीक है। और इसका वाक्य क्या बन सकता है? रसगुल्ले देखकर मेरे मुंह में पानी आ गया। मुंह में पानी आ गया से एक और वाक्य हमें बनाना था, हमने बना दिया, रेखांकित किया। फिर वाक्य क्या बनाएंगे? रसगुल्ले देखकर मेरे मुंह में पानी आ गया, ठीक है बच्चों। तो हमें यहाँ पर रेखांकित करना था और एक एक वाक्य बनाना था जो कि हमने बना दिया, ठीक है। तो बच्चों यही था इस worksheet का लास्ट क्वेश्चन। अब नोट देखते हैं। अधिक अभ्यास हेतु अपनी रिमझिम की कार्य पुस्तिका में से प्रश्न संख्या 146 व 147 कीजिए। आपको जो अपनी हिंदी की कार्य पुस्तिका मिली है ना, उसका पेज नंबर 146 और 147 आपको करना है अगर आप ऐसे ही और क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आज की worksheet थी। I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आई होगी। अगर इसमें आपको कुछ भी समझ नहीं आया तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और लाइक बिल्कुल कीजिए वीडियो को, सभी फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए जिससे वो भी जल्दी से जल्दी worksheet को समझ सकें और पूरा भी कर सकें। ओके बच्चों, thank you for watching.